आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। भारत Apache हेलीकॉप्टर जो है वो डिप्लॉय करने वाला है, बहुत अच्छी बात है। जो आर्मी कॉप्स है वो छह Apache हेलीकॉप्टर जो है वो बॉर्डर पे डिप्लॉय करेगी। कहां पे? देखिए, आपको पता है कि जो पाकिस्तान का बॉर्डर है पूरा, ठीक है, हम सबसे बड़ा बॉर्डर कौन से देश से शेयर करते हैं? चलो कमेंट बॉक्स में बताओ और जरा लेंथ भी बता देना कितने किलोमीटर का है। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करें तो 3310 किलोमीटर बॉर्डर हम पाकिस्तान से शेयर करते हैं, लगभग साढ़े तीन हजार के करीब। इसमें से एलओसी बोला जाता है। सबसे बड़ा बॉर्डर 1210 किलोमीटर वो हम शेयर करते हैं जम्मू और कश्मीर से। ओके, उसके बाद 1035 किलोमीटर राजस्थान, सबसे ज्यादा राजस्थान से पाकिस्तान का बॉर्डर। बॉर्डर मूवी देखी थी ना आपने, यथार्थ हमारी मां है वही। Then उसके बाद आता है आपका पंजाब, 547, अटारी वाघा बॉर्डर पे यही सेरेमनी होती है, आपको पता ही है, और यहीं पे क्रॉसिंग भी है। राजस्थान से भी अगर आप पाकिस्तान जाना चाहते हो थार एक्सप्रेस चलती है, है ना। और फाइनली गुजरात 512, अभी गुजरात कोस्ट गार्ड नहीं पकड़ा था भैया, वहां से काफी ड्रग्स वग्स आ रहे थे। हालांकि गुजरात से कभी अटैक नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल है, रन ऑफ कच्छ पूरा। तो ये पूरा बॉर्डर है। अब इस वाले को वेस्टर्न बॉर्डर कहते हैं, राजस्थान वाले को, ठीक है। और सबसे वल्नरेबल बॉर्डर यही कश्मीर वाला बॉर्डर है। तो भारत क्या है कि 2015 में साढ़े तेरह हजार करोड़ की भारत ने अमेरिका से एक डील साइन की थी कि आप हमको 22 Apache हेलीकॉप्टर दोगे, जो कि इस समय आर्मी के पास है। 2020 में एक और डील साइन हुई कि 6 एडिशनल Apache हेलीकॉप्टर हमको देने हैं, वो अभी मार्च में आ रहे हैं। अब ये जो 6 हेलीकॉप्टर हैं ये Jodhpur बॉर्डर पे वेस्टर्न सेक्टर पे डिप्लॉय किया जाएगा, है ना। अब अगर हम Apache हेलीकॉप्टर की बात करें तो दुनिया का सबसे खतरनाक, सबसे डेडलीस्ट हेलीकॉप्टर है ये। ओसामा बिन लादेन को भी ये हेलीकॉप्टर गया था मारने। आपको बता दूं कि जो Apache हेलीकॉप्टर है वो रात में भी काम करता है, 280 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से काम करता है ये। स्टिंगर मिसाइल जो कि हवा में ही उड़ा देती है, हेल फायर मिसाइल जो कि बड़े-बड़े टैंक्स को मारने में मदद करती है, जो आर्मर्ड व्हीकल्स है उनको मारने में मदद करती है, वो इस हेलीकॉप्टर में जो है वो लगे रहते हैं, है ना। बहुत ही जबरदस्त नाइट विजन कैपेबिलिटी के साथ एक मिनट में 138 टारगेट्स को खत्म करती है ये, 138 टारगेट्स पर मिनट। आप समझ रहे हो, कोई भी खतरनाक मिसाइल फिट करके आप किसी को भी उड़ा सकते हो।
तो ये इतने डेंजरस है, बहुत कम लोगों के पास ये हेलीकॉप्टर है। आपको एक चीज बताता हूं कि जो अमेरिका के प्रोडक्ट्स क्यों चलते हैं, अमेरिका इतना क्यों अमीर है, क्योंकि अमेरिका के प्रोडक्ट्स काम करते हैं। इसीलिए होड़ लगी है कि अमेरिका के जो डिफेंस प्रोडक्ट्स है वो खरीद लो। चाइना के प्रोडक्ट्स बकवास है, 23% की गिरावट आई, गिरावट आई है। जिन देशों ने चाइना से डिफेंस प्रोडक्ट खरीदा है, चाइना रिवर्स इंजीनियरिंग करता है। उसने रशिया से, वो पहले क्या करता था कि जैसे आप अगर मान लीजिए कोई एयरक्राफ्ट लेने गए, ठीक है, तो जैसे आप शोरूम में बाइक या कार लेने जाते हो, कोई टेस्ट ड्राइव मिलती है, तो ऐसे रशिया या चाइना नहीं, रशिया अमेरिका वो एयरक्राफ्ट देते हैं आपको कि आप थोड़ा टाइम एक महीना रख लो, यूज करके देख लो। चाइना सब खोल खाल देता था, रिवर्स इंजीनियरिंग करता था कि कैसे बना है, और उसके बाद कॉपी करके, मतलब पूरा असेंबल करके वापस लौटा देता था, कहते हमको नहीं चाहिए, और कॉपी करके खुद अपना बना लेता था। इसीलिए अब भाई कॉपी तो कॉपी ही होता है। तो चाइ-, जो र-, चाइना है उसके प्रोडक्ट बहुत ही खराब है, डिफेंस प्रोडक्ट। चाइना की मिलिट्री बहुत बढ़िया नहीं है। अमेरिका की रिपोर्ट में सामने आया था कि इनकी आधी से ज्यादा मिसाइलें बकवास है, पानी भरा हुआ है, बेकार है। तो बहुत ही, लेकिन अमेरिका के जो प्रोडक्ट्स हैं, डिफेंस प्रोडक्ट, वो जबरदस्त हैं। तो बहुत ही कम देशों के पास अपाचे हेलीकॉप्टर है, भारत के पास अपाचे हेलीकॉप्टर, भारत के पास आ गए, महंगे हैं ये, साढ़े तेरह हजार करोड़ की डील से और साढ़े पांच हजार, मतलब अट्ठाईस हेलीकॉप्टर लगभग हमको अट्ठारह हजार से उन्नीस हजार करोड़ के पड़े हैं। बट ठीक है, जरूरी है। अब बात यह है कि क्या कुछ बड़ा होने वाला है। देखिए, कुछ भी हो सकता है कभी भी। भारत और पाकिस्तान के रिश्ते बहुत ज्यादा खराब हैं, हद से ज्यादा खराब हैं। पाकिस्तान बात बात पे धमकी देता रहता है। हालांकि अपनी किताब में, अ, विक्रम गोखले ने यह लिखा भी था। मतलब देखिए क्या है ना कि जो पाकिस्तान है उसने कई बार भारत को प्रोवोक करने की कोशिश की, लेकिन जब भारत हमला करता है तो पाकिस्तान बुरी तरीके से डर जाता है, भयानक तरीके से डर जाता है। जब बालाकोट स्ट्राइक हुई थी, इमरान खान ने रातों रात फोन किया था कि भैया नरेंद्र मोदी से बात करवा दो। उन्होंने कहा बात नहीं करेंगे। अगले दिन अभिनंदन को छोड़ दिया था उन्होंने, डर के मारे। तो आप ये समझिए कि मुश्किल है। तो टू फ्रंट वॉर, इधर चाइना जो है वो लगातार अपनी आर्मी बॉर्डर पे डिप्लॉय करता जा रहा है हर तरीके से, चाहे उसके डिफेंस, चाहे उसकी, अ, जो सोल्जर्स हो, they are, they are actually on the borders. तो वो बड़ी डेंजरस। अब भारत पलटवार कर रहा है, भारत भी वही चीज कर रहा है। अभी आपको बता दूं कि चाइना के स्पोक्स पर्सन का जब भारत ने दस हजार और सैनिक जो है वो वेस्टर्न सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर में लगाए चाइना के, ठीक है, तो वही चाइना का बयान आया कि इस तरीके से हम कॉन्फ्लिक्ट कैसे सॉल्व करेंगे। आप एक तरीके, एक तरफ तो आप पीस की बात करते हो, दूसरी तरफ आप लगातार सोल्जर्स लगा दे रहे हो। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अभी शहबाज शरीफ दोबारा से पीएम बन गए हैं। इस बार शहबाज शरीफ के पास पूरे पांच साल है, पता नहीं पांच साल तक रहेंगे नहीं रहेंगे, देखना पड़ेगा वो। लेकिन एक चीज पक्की है कि यहां थोड़ा सा दोस्ती की हाथ जो है बनाया जा रहा है, लेकिन फिर भी दोस्तों हम अपने बॉर्डर्स को वल्नरेबल नहीं छोड़ सकते।
ठीक है ना, क्योंकि यहीं से ही टेररिज्म से लेकर ड्रग्स प्रॉब्लम तक ये सब यहां से ही आती हैं। अभी जो हमारा स्क्वाड है उसने चार पांच सौ करोड़ के ड्रग्स जो है वो सीज किए हैं पाकिस्तान बॉर्डर पे। गोल्डन क्रेसेंट में आता है ना पूरा का पूरा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, पंजाब और राजस्थान से स्पेशली बहुत ज्यादा ड्रग्स सप्लाई होता है। तो हमारे जो बॉर्डर्स हैं वहां पे जितनी ज्यादा सुरक्षा होगी उतना ही अच्छा है, ठीक है ना। और ये समय समय पे देश करते रहते हैं, अपने बॉर्डर को सशक्त करते रहते हैं। तो हमारे बॉर्डर्स की सुरक्षा जो है वो आपके Apache helicopters करेंगे, और अगर Apache helicopters हैं तो फिर किसी की भी हिम्मत नहीं है। बात यह कि कब तक आएंगे, ऐसा बोला जाता है कि इसी मार्च तक आ जाएंगे, इंडियन एयरबेस पे तो आ जाएंगे और मई तक इनका डिप्लॉयमेंट हो जाएगा। यानी कि अगले दो महीने में आपको भारत में Jodhpur वाले एरिया में Apache हेलीकॉप्टर दिख जाएंगे, ठीक है ना। तो ये छोटा सा लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। कुछ बड़ा नहीं होने वाला है, ये रूटीन एक्सरसाइजेस होती हैं, है ना। लेकिन पाकिस्तान से आप बिल्कुल भी रियायत नहीं बरत सकते, वो कुछ भी कर सकता है। Thank you so much.